मुसलमानों को जो उनके दुख सुख में जो उनके साथ खड़ा हो, जो उनके इज्जत आबरू के, जो उनकी भलाई के लिए, खुशनुदी के लिए, उनकी बात को रखने के लिए। भाई पार्लियामेंट का इलेक्शन और लोकसभा लोकसभा का और विधानसभा का इलेक्शन इसीलिए होता है, उस इलाके की आवाम की समस्याओं को वहाँ आपका ये प्रतिनिधि जाएगा तो वहाँ उठाएगा। ऐसे नेता को भी चुने जो आपकी बा, बात को, आपकी आवाज़ को, आपके क्षेत्र की विकास की बात करता हो। अपना पेट भरने वाला नेता नहीं चाहिए।
क्या है, क्या हालात हैं?
अब समाजवादी पार्टी के हम एक कार्यकर्ता के हैसियत से, अब उसमें बड़े नेताओं की ये है, उसमें क्या ये है, लेकिन अब नेताओं का बात को मैं कह नहीं सकता हूँ। अब इंडिया गठबंधन हो और एनडीए गठबंधन हो, लड़ाई तो होगी इन लोगों से, लेकिन अभी गठबंधन सबका पक्का हो जाए तब लड़ाई की बात हो। और भाई ये हमारे बड़े नेताओं पर है, हम लोग।
गाजीपुर के मोहम्मदाबाद तहसील एवं भामरकोल विकास अंतर्गत अल्पसंख्यक गांव महीन में मौजूद हूँ। एक हालात जानना चाहता हूँ, पार्लियामेंट का इलेक्शन है, मुसलमानों का क्या हालात होंगे, क्या किस तरह उनका रुख होगा, मैं हैदर अली टाइगर साहब से जानना चाहता हूँ। आप अपना खुद परिचय देते बताइए।
देखिए, मैं एक बात आपसे बता दूं, देश की हालात और राजनीतिक जो इस समय हालात हैं, देश की किसी भी हालात और किसी भी चीज़ के लिए अकेले मुसलमानों को ठोपा जाता है। भाई देश खुशहाल रहे, देश आबाद रहे, देश उन्नति करे, जितने भी उस अच्छी चीज़ें हैं उसमें मुसलमान जो हैं अपने भाई हिंदू भाइयों के साथ, ईसाई के साथ, सिख के साथ खड़े हैं। और हम हिंदुस्तान के लोग, भारत के लोग कभी भी नहीं चाहते हैं कि देश पर किसी भी तरह का कोई भी, ख़ास तौर से मुसलमान, हम मुसलमान हैं, हम देश की मिट्टी के लिए अपनी जान दे सकते हैं और देश को एक बाल बराबर कलंकित हो जाए ऐसी ज़िंदगी जीने का कोई हक नहीं है। हमारा ये मकसद है, हमारा कहना ये है, हिंदुस्तान में कुछ गंदे लोग हो गए हैं, मुसलमान भी हैं और गैर मुस्लिम भी हैं, जो आपस में लोगों को बांटने का काम, लड़ाने का काम, ये करने का। लेकिन मुझे बड़ी खुशी है, इस हिंदुस्तान को दुनिया में जो स्वर्ग कहा गया था, इसमें दो राय नहीं है। हिंदुस्तान जैसा देश खास तौर से मुसलमानों के लिए, मैं दुनिया में इतना अमन चैन वाला देश नहीं देखा और इतने अच्छे अपने भाई नहीं देखे जो अपने पड़ोसी हैं, अपने भाई हैं, जो हमारे हिंदू भाई। और हिंदुस्तान की इतिहास को देखा जाए, यहाँ की सभ्यता और कल्चर को देखा जाए, एक बगल में अजान होती है, वही बगल में मंदिर से घंटा बजता है, गुरुद्वारे में वह गुरु होती है, ईसाई में ईसा मसीह का ये किया जाता है। ऐसा चमन कहाँ है इस दुनिया के अंदर? और मैं चाहता
अभी संविधान का खतरा है, वह क्या कर रहे हैं, कैसे बचेगा संविधान?
कोई खतरा नहीं, संविधान और देश जब रहेगा तभी हम रहे हैं।
हाँ। हाँ।
जब संविधान और देश रहेगा तभी हिंदुस्तान रहेगा, तभी हम रहेंगे। और संविधान को किसी भी तरह से खतरा नहीं होने देंगे हम लोग। हम लोग हिंदुस्तानी लोग हैं और संविधान की रक्षा के लिए हम लोग पैदा हुए हैं, देश की उन्नति और प्रगति के लिए हैं, सबका साथ सबका विकास के लिए हम लोग हैं। बस ये है भाई कि
संविधान बदलने की बात चल रही है, इस पर क्या करेंगे आप लोग?
ऐसा नहीं, संविधान सब देखिए, ये शुरू से जब से देश आज़ाद हुआ है, हम कानून के जानने वाले हैं, हमेशा भी कानून में कुछ इधर उधर बदलाव होता है परिस्थितियों के हिसाब से, लेकिन संविधान को कोई बदल नहीं सकता है।
हाँ।
संविधान को जो हमारे भीमराव अंबेडकर जी ने लिखा है, उसके जो उनके साथ जो संविधान सभा थी, उन लोगों ने जो जिस तरह से उसको कोई भी कानून को कोई बदल नहीं सकता है। कानून में कुछ चीज़ें ऊंच नीच जो संविधान को बदला नहीं सकता है, कानून में भी नहीं बदला सकता है, लेकिन जो एक्ट है, जैसे मोटर व्हीकल एक्ट है, गुंडा एक्ट है, गैंगस्टर एक्ट है, एक्ट में बदलाव हो सकता है। लेकिन आप कहेंगे कि आईपीसी सीआरपीसी की जो धाराएं हैं, इस 302 है, उस हाँ
धाराएं भी बदल देगी ना। अभी आईपीसी की भी धारा बदल गई है, सब कुछ बदल दिया गया है, नया ला दिया ना।
नहीं, हम बता रहे हैं आपको, मैं आईपीसी 511 और सीआरपीसी 437 का एक एक चीज़ मैं जानता हूं और आज भी याद है हमको।
हाँ। हाँ।
धाराएं जो बदली जाती हैं, कुछ धाराएं अंग्रेजों का, ब्रिटिश, देखिए हिंदुस्तान का संविधान जो है जब लिखा गया, इसका पूरा थ्योरी जो है इंग्लैंड से, चलने तो उस हिसाब, अब हिंदुस्तान की सभ्यता और कल्चर बदल गई है, उसमें कुछ परिवर्तन हो तो उसमें कोई बुराई नहीं है। उसमें ये बात क्यों हम लोग सोचते हैं, मुसलमानों से ये बात कहा जाता है कि संविधान बदला जा रहा है, तो संविधान में 20 परसेंट मुसलमान है तो 80 परसेंट हमारे हिंदू भाई भी तो हैं, उनको भी तकलीफ होगा। अगर 100 आदमी को तकलीफ हो रहा है,
नहीं, वो खुश होते हैं संविधान बदलने की बात जब करते खुश होते हैं वो।
नहीं, वो जाहिल लोग हैं।
हाँ।
संविधान बदलने में न मुसलमान को तकलीफ है न हिंदू को तकलीफ है। जो बेवकूफ़ लोग हैं, जो कम पढ़े लिखे लोग हैं, उनको तकलीफ है। वो इस चीज़ को मैं कतई नहीं मानूंगा कि कानून बदलने से सिर्फ मुसलमान का खत्म हो जाएगा, ये कहीं नहीं हो सकता है। मुसलमान हिंदुस्तान का रग रग में है और बिना हिंदुस्तान में मुसलमानों के दो आंखें हैं, एक हिंदू और एक मुसलमान है। और मैं तहे दिल से हिंदू भाइयों को शुक्रगुजार हूँ कि वो अपने मुसलमान भाइयों को उसी तरह से इज्जत आबरू। कुछ गंदे लोग हैं कुछ गंदे लोग जो हैं जो आपस की भाईचारा को तोड़, लेकिन नहीं टूट सकता है। अब तो भाई हर तरह से आप हमने देख लिया और आज हिंदुस्तान की दुनिया में बहुत इज्जत आबरू बढ़ गई है। और हिंदुस्तान में एक से एक महाभूति पैदा हुए हैं, एक से एक विद्वान, एक से एक किए हुए हैं।
पार्लियामेंट इलेक्शन में क्या करना चाहिए मुसलमान
मुसलमानों को जो उनके दुख सुख में जो उनके साथ खड़ा हो, जो उनके इज्जत आबरू के, जो उनकी भलाई के लिए, खुशनुदी के लिए, उनकी बात को रखने के लिए, भाई पार्लियामेंट का इलेक्शन और लोकसभा लोकसभा का और विधानसभा का इलेक्शन इसीलिए होता है। उस इलाके की आवाम की समस्याओं को वहाँ आपका ये प्रतिनिधि जाएगा तो वहाँ उठाएगा। ऐसे नेता को भी चुने जो आपकी बा, बात को, आपकी आवाज़ को, आपके क्षेत्र की विकास की बात करता हो। अपना पेट भरने वाला नेता नहीं चाहिए। अभी उस स्कूल में हमारे गुरुजी ने कहा है जो बात, आज का नेता जो है वो वो हो गए अपना पेट भरने वाला। सच्चाई बात है, इसमें मैं बहुत ये हुआ हूँ। इस स्कूल के उद्घाटन पर उन्होंने जो कहा उस बात को, नेता नेता का मतलब होता है कि आप सब जो वोट दिया है वो भी आपका है, जो वोट नहीं दिया वो भी आपका है
ऐसा तो किया नहीं जा रहा अब तो। अब जो वोट नहीं दिया उसको जुल्म किया जाता है किया जाता है।
ना। हाँ, ये चीज अब देखिए, वो भी चीज धीरे धीरे पत्रकार साहब बदलेगी हिंदुस्तान के लोग कि अब देखिए गांव का जैसे प्रधान है, प्रधान को जो वोट दिया जो नहीं दिया उसको लोग परेशान करते हैं।
अब तो हाँ।
हाँ। जो आपका भी रहेगा राजनीति विधायक में भी, एमपी में भी, हाँ। अब धीरे धीरे भी खत्म हो जाएगा। ये भी अब बहुत ज़्यादा हम लोग आगे बढ़ चुके हैं। अब छोटी छोटी बातों पर अगर हम लोग इस तरह से किया जाए तो टारगेट पर नहीं पहुंच सकते हैं। लेकिन मैं आशा और विश्वास के साथ आपको बताना चाहता हूं कि अभी हिंदुस्तान का ग्रोथ जो है वो दुनिया में सबसे अलग तरह का है, बहुत आगे जाएगा।
आप समाजवादी पार्टी के हैं तो जो इंडिया गठबंधन के क्या हालात हैं इस
अब समाजवादी पार्टी के हम एक कार्यकर्ता के हैसियत से, अब उसमें बड़े नेताओं की ये है, उसमें क्या ये है, लेकिन अब नेताओं का बात को मैं कह नहीं सकता हूँ। अब इंडिया गठबंधन हो और एनडीए गठबंधन हो, लड़ाई तो होगी इन लोगों से, लेकिन अभी गठबंधन सबका पक्का हो जाए तब लड़ाई की बात हो। और भाई ये हमारे बड़े नेताओं पर है, हम लोग उतना अंदर की बात नहीं समझ सकते हैं। हम लोग।
से बात करने की बहुत बहुत धन्यवाद।